जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग बात करेंगे KFC big bash league के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर 44 होने वाला है। तो मैं इसी मैच की पूरी कंप्लीट Analysis और प्रेडिक्शन लेकर आया हूं, जो आपको हेल्प करेगी 100% winning team बनाने में। तो ये जान लीजिए आपको इस वीडियो में क्या-क्या मिलने वाली है। तो इस वीडियो में आगे मिलने वाली है आपको PICH REPORT, पिच कैसा बिहेव करेगा वो बताएंगे, playing 11 बताएंगे, की प्लेयर बताएंगे, टॉस विनर बताएंगे, मैच विनर भी बताएंगे और आपके लिए प्रोबेबल कप्तान और वाइस कप्तान आपके fantasy टीम के लिए कौन रहेंगे वो भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में आपको हेड टू हेड एसएल और जीएल की भी टीम देंगे। तो वीडियो में पूरा अंत तक बने रहेंगे और अच्छे से वीडियो को देखेंगे बिना स्किप किए हुए, ताकि आपको पूरा Analysis समझ में आए और आपको कुछ मदद हो। तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा। इस चैनल में आपको 100% winning team और fantasy ऐपों की न्यूज़ भी मिलती है और स्पोर्ट्स रिलेटेड सारे न्यूज़ भी मिलती है। तो चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके तक पहुंच सके और आप सबसे पहले वीडियो देख पाएँ। तो आगे बढ़ते हैं, आपको पूरा Analysis अब समझाते हैं। तो जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि 44th match है, SCO vs HEA के बीच में ये मैच है। SCO को पर्थ स्कॉचर बोलते हैं और HEA को ब्रिस्बेन हीट बोलते हैं। पर्थ स्कॉचर का एक और नाम है PRS और ब्रिस्बेन हीट की BRH। ये दोनों नाम आपको क्रिकबज जैसे ऐप में दिख जाएंगे और ये नाम जो SCO और HEA है ये आपको fantasy ऐपों में दिख जाएंगे। 19 जनवरी को ये मैच होगा, ट्यूसडे का दिन रहेगा और 1:45 PM पे आपको ये मैच देखने को मिल जाएगा, जो कि कल का दिन है। अब बात करते हैं ये मैच मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में होगा, जिसको डॉगलैंड्स स्टेडियम भी बोलते हैं। इस स्टेडियम में अभी तक इस बिग बैश लीग के दो मैच हो चुके हैं, जिसमें से बैटिंग करने वाली टीम पहले फर्स्ट एक ही मैच जीती है और चेजिंग करते हुए एक ही मैच जीता हुआ है। तो यहाँ पे 50-50 चांसेस रहती है कि दोनों ही मैच जीत सकती है, बैटिंग टीम भी और बॉलिंग टीम भी। अब बात करते हैं यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर 179 की है 2 विकेट के नुकसान पे, जो कि STA बनाई है, और लोएस्ट स्कोर 68 रनों का 10 विकेट के नुकसान पे, जो कि ADS बनाई है। ये मैच को आप अगर देखना चाहते हैं तो सोनी 10 नेटवर्क पे देख सकते हैं और अगर लाइव स्ट्रीमिंग में देखना चाहते हैं तो सोनी लिव ऐप या फिर जियो टीवी में भी देख सकते हैं इस मैच को। वेन्यू की बात करें तो पिच बैलेंस रहेगा आपका 30%, बैटिंग रहेगा 40%, बॉलिंग रहेगा 30%, पेसर को यहाँ पे 55% का सपोर्ट और स्पिनर को यहाँ पे 45% का सपोर्ट। तो देख लीजिएगा ओवरऑल गुड फॉर बैटिंग रहेगी। तो देख रहे हैं थोड़ा सा यहाँ पे पेसर को ज़्यादा सपोर्ट है, तो पेसर आपको थोड़ा सा स्पिनर के मुकाबले ज़्यादा खिलाना पड़ेगा 1-2, और यहाँ पे देख रहे हैं ओवरऑल बैटिंग पिच है तो आपको बैट्समैन ज़्यादा खिलाना पड़ेगा, दोनों तरफ से बैट्समैन ज़्यादा हैं तो आपको इक्वल कॉम्बिनेशन के साथ बैट्समैन खिलाना पड़ेगा दोनों ही टीम से। दोनों ही टीम में तगड़े बैट्समैन हैं और ऑलराउंडर भी हैं, तो अच्छे से आपको कॉम्बिनेशन के साथ टीम बनाना पड़ेगा। वेदर तो क्लियर स्काई रहेगी और टेम्परेचर 17.63 डिग्री की टेम्परेचर रहेगी। एवरेज स्कोर इस ग्राउंड में 162 का रहता है और पहले बैटिंग करते हुए स्कोर 169 तक का हो जाता है। यहाँ पे इस मैच में आपको 160 से लेकर 170 तक का स्कोर बनते हुए दिख जाएगा और 15 से लेकर 18 तक आपको विकेट गिरते हुए दिख जाएगा इस मैच में। चेजिंग टीम यहाँ पे 50% मुकाबले जीतती है और जो पहले बैटिंग करती है वो भी 50% मुकाबले जीतती है। टॉस विनर बैटिंग लेने के चांसेस 40% है और बॉलिंग लेने के चांसेस 60% है इस मैच में। अब बात करते हैं पांच मैचों के रिजल्ट के बारे में। जब ये दोनों टीम SCO और HEA आपस में भिड़ी है तो क्या रिजल्ट रहा है, तो देख रहे हैं SCO दो मैच जीती है और HEA तीन मैच जीती है। तो देख रहे हैं 60 और 40 का रेशियो यहाँ पे चलते आ रहा है मैच विनिंग का। तो देख लीजिएगा थोड़ा सा पड़ रहा HEA का भारी रहेगा SCO के मुकाबले, बट यहाँ पे SCO इस बिग बैश लीग में अच्छे खासे परफॉर्मेंस कर रही है, तो देख लीजिएगा SCO की भी जीतने की चांसेस कम नहीं रहेगी, ज़्यादा ही रहेगी। अब बात करते हैं इस बिग बैश लीग में क्या परफॉर्मेंस किया गया है SCO के द्वारा। तो SCO अभी तक 10 मुकाबले खेल चुकी है, जिसमें से वो 5 मुकाबले लगातार जीती है और पिछला मुकाबला ये हार कर आ रही है। टॉस की बात करें तो 5 टॉस जीती है और 5 टॉस हारी है। HEA की बात करें तो ये भी 10 मुकाबले खेली है और ये भी 5 मुकाबले जीती है, नहीं 4 ही मुकाबले जीती है ये, और बाकी के सारे मुकाबले ये हारे हैं। टॉस की बात करें तो टॉस ये 5 जीती है और बाकी के सारे टॉस ये हारे हैं। टॉस विनिंग प्रोबेबिलिटी की बात करें तो दोनों की 50-50 है और विनिंग प्रोबेबिलिटी की बात करें इस मैच में तो HEA की 47% की है और SCO की 53% की इस मैच को जीतने की चांसेस है। तो देख लीजिएगा अगर मेरे प्रेडिक्शन से आप चलते हैं तो SCO यहाँ पे टॉस जीतेगी और मैच को भी SCO ही जीतने वाली है। SCO टॉस जीतेगी और मैच को भी SCO ही जीतेगी, ये मेरी प्रेडिक्शन है। अब चलते हैं आपको प्लेयर परफॉर्मेंस बताते हैं दोनों टीमों की। तो SCO अभी तक 10 मुकाबले खेले हैं, उसमें से प्लेयर परफॉर्मेंस मैं बता दूं कॉलिन मुनरो की, तो कॉलिन मुनरो लगातार 3-4 मैचों में बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं और स्टार्टिंग के मुकाबले में उतना बढ़िया नहीं था, लेकिन फिर भी देख रहे हैं 4 मैचों में ये लगातार परफॉर्मेंस करते आ रहे हैं। तो इस मैच में भी आपको कुछ ना कुछ परफॉर्मेंस ज़रूर करेंगे और अच्छा स्कोर भी बना के देंगे। तो आप इनको कप्तान और वाइस कप्तान भी बना सकते हैं। तो देख लीजिएगा आप इनको रखना है, हर एक लीग में इनको रखना है। जॉस इंग्लिश की बात करें तो ये चलते नहीं है, एक ही दो मैच में चले हैं, कीपर के ऑप्शन में रहेंगे, लेकिन इनके जो अपोनेंट पे रहेंगे वो इतने तगड़े नहीं है कीपर में, तो आप इन्हीं को रख लीजिएगा। और हो सके तो वाइस कप्तान आप अगर बनाना चाहेंगे इनको तो ग्रैंड लीग में बना लीजिएगा, थोड़े से रिस्की है, इस मैच में चलने की संभावना है, बट इनको ग्रैंड लीग में वाइस कप्तान बनाइएगा और एज यूजुअल रख लीजिएगा सारे लीगों में।
लिविंगस्टोन की बात करें तो दो मैचों में धुआंधार पारी खेल रहे हैं और इस मैच में इनके चलने की संभावना बहुत ही कम है और लेकिन इनको बहुत ही लोग कप्तान बना के रखेंगे, तो आप इनको सिर्फ रख लीजिएगा और कप्तान और वाइस कप्तान मत बनाइएगा, क्योंकि अगले इनको बनाएंगे और आप दूसरे को बनाइएगा ताकि ये फ्लॉप रहेंगे और आप, आप एक तरफा मैच जीत जाएंगे। जैसन रॉय की बात करें तो ये भी अच्छे चल रहे हैं, एक दो मैचों में ये तो बढ़िया पारी खेले हैं, चौहत्तर रनों का भी पारी खेले हैं, फोर्टी नाइन रनों का भी पारी खेले हैं और हर मैचों में कुछ ना कुछ रन बनाकर ही दे रहे हैं, तो आप इनको रख लीजिएगा। इस मैच में आपको थोड़े से बड़े पारी खेलने वाले हैं तो आप इनको कप्तान बना सकते हैं। एस्टन टर्नर को आप लीव कर दीजिएगा, ये उतना परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, अगर रखना चाहते हैं तो आप ग्रैंड लीग में रख सकते हैं और नहीं तो लीव कर दीजिएगा। इनके जगह आप कैमरन बैनक्रॉफ्ट को रख सकते हैं, जो कि पिछला मैच खेले थे, हालांकि फ्लॉप रहे थे, लेकिन अगर इस मैच में खेलेंगे तो ये चलेंगे। मिचेल मार्श के जगह अगर मिचेल मार्श खेलते हैं तो वो तो आपके लिए ऑप्शन रहेंगे ही, जो कप्तान के ऑप्शन रहेंगे, वाइस कप्तान के ऑप्शन रहेंगे और सारे लीग में मिचेल मार्श को रखना है अगर खेले तो, शायद ना खेले इस मैच में भी, तो देख लीजिएगा। अगर बैनक्रॉफ्ट खेलते तो उनको रखना है, सिर्फ कप्तान और वाइस कप्तान नहीं बनाना है। हार्डी की बात करें तो ये बॉलिंग भी करते हैं और जल्दी बैटिंग करने भी आ जाते हैं, जो आपके बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, तो इनको आप रख सकते हैं स्मॉल लीग में भी, ग्रैंड लीग में। हालांकि ग्रैंड लीग में आप इनको वाइस कप्तान भी बना सकते हैं। अब बात करते हैं एंड्रो टाई की, तो एंड्रो टाई दो मैचों में विकेट नहीं लिए हैं, उसके पहले चार मैचों में ये अच्छा खासा विकेट लिए थे, आठ विकेट लिए थे, तो इस मैच में भी आपको दो या एक विकेट निकाल के देंगे, तो आप इनको रख सकते हैं। फवाद अहमद या एंड्रो टाई में दोनों में से किन्हीं एक को रखना होगा, तो आप यहाँ एंड्रो टाई को रखिएगा। रिचर्डसन को तो रखना है और हो सके तो कप्तान और वाइस कप्तान भी बना सकते हैं आप स्मॉल लीग के टीम में भी और ग्रैंड लीग के टीम में भी। देख रहे हैं दो दो मैचों में ये एक एक विकेट लिए हैं, तो इस मैच में ये बड़ा विकेट लेने वाले हैं, मतलब दो से तीन विकेट लेके देंगे। बैंड्रॉफ की बात करें तो इनको भी रखना है आपको हर एक लीग में, हालांकि एक ही दो विकेट लेते हैं, लेकिन ये कंस्टिट्यूएंस विकेट लेते हैं, तो आप इनको रखना है और स्मॉल लीग में भी रख सकते हैं और ग्रैंड लीग में भी रख सकते हैं। अब बात करते हैं इनकी playing 11 क्या रहेगी, तो जॉस इंग्लिस रहेंगे, Jason Roy, Colin Munro, Livingstone रहेंगे, मिचेल मार्श या बैन कैरेमन बैनक्रॉफ्ट में कोई एक ही खेलेंगे। Ashton Turner, Hardy, Richardson, Andrew Tye, Bancroft, Jason Bancroft और फवाद अहमद इस मैच के आपको playing 11 में दिख जाएंगे। की प्लेयर आपके हो जाएंगे Colin Munro, Jason Roy, Richardson, Andrew Tye और लिविंगस्टोन इस मैच के आपके की प्लेयर हो जाएंगे। अब बात करते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस HEA की दस मैचों की, तो बरियंट की बात करें तो ये बड़ा पारी नहीं खेलते हैं, छोटा छोटा पारी खेलते हैं, दस बीस तीस रनों का पारी खेलते हैं, तो इस मैच में भी दस बीस तीस रन ही बनाएंगे, तो आप उनको कप्तान और वाइस कप्तान मत बनाइएगा, एज यूजुअल सिर्फ इस तरह रख लीजिएगा, आप इनको लीव भी कर सकते हैं। क्रिसलिन को आपको रखना है और कप्तान या वाइस कप्तान भी बनाकर रखना है। चार मैचों में चले हैं तो देख लीजिएगा इस मैच में थोड़े चलने की संभावना इनकी कम है, लेकिन आपको रिस्क नहीं लेना है, तो इनको कप्तान और वाइस कप्तान बना कर रखिएगा, और थोड़ा नहीं रिस्क लेना है, मतलब रिस्क लेना है तो इनको कप्तान मत बनाइएगा, एज यूजुअल सिर्फ रख लीजिएगा, थोड़ा संभावना इनकी चलने की कम है।
जॉर्जी की बात करें तो पिछला मैच नहीं खेले थे, उनके जगह मैथ्यू कुनमन खेले थे, तो इस मैच में अगर खेलेंगे तो रख लीजिएगा, मेरे हिसाब से खेलेंगे इनको तो रख लीजिएगा, और वाइस कप्तान के भी ऑप्शन हो सकते हैं जॉर्जी आपके इस मैच के लिए। जे बर्न्स की बात करें तो पिछला मैच में इकतीस रनों का पारी और एक मैच में फिफ्टी रनों का भी पारी खेले हैं, तो जय बर्न और डेली में डेनली में किन्हीं एक को आप रख सकते हैं जो आपको फ़ायदा दिला सकता है। अगर ग्रैंड लीग खेलते तो आप दोनों को रख सकते हैं, नहीं तो एज यूजुअल एक ही टीम एक ही को रखिएगा, और हो सके तो कप्तान या वाइस कप्तान भी बना सकते हैं आप ग्रैंड लीग की टीम में, स्मॉल लीग के टीम में नहीं। जेमी पियर्सन को नहीं रखना है, जो कि एक भी परफॉर्मेंस नहीं है, इनका एक ही मैच है जिसमें 69 रनों का पारी खेले हैं और उसके बाद ये फ्लॉप ही फ्लॉप है, तो देख लीजिएगा अगर रखना है तो ग्रैंड लीग में रखिएगा, स्मॉल लीग में इनकी जगह नहीं बनती है। ब्लेजी की बात करें तो अगर इनको रखना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग में रखिएगा, कोई परफॉर्मेंस है नहीं तो देख लीजिएगा, अगर रखना है तो रख सकते हैं आप ग्रैंड लीग में। मैं बोलूँगा इनको लीव ही कर देने में भलाई है आपका। मार्क स्टक्टिक की बात करें जो कि आपको कप्तान के भी ऑप्शन रहेंगे और वाइस कप्तान के भी ऑप्शन रहेंगे, जो कि ग्रैंड लीग में भी हो सकते हैं और स्मॉल लीग में भी हो सकते हैं, तो इनको रखना ना भूलिएगा, इनको भूलना नहीं है, आपको रखना ही रखना है। विदरमूथ की बात करें तो ये भी आपके वाइस कप्तान और कप्तान के ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि थोड़ा सा जल्दी आते हैं, ऑलराउंडर के सेक्शन में रहेंगे और अच्छा खासा विकेट भी लेते हैं, तो वेदरमूथ की आपको रखना है हर लीगों में, और हो सके तो वाइस कप्तान भी बना सकते हैं आप ग्रैंड लीग के टीम में। बर्लेट की बात करें तो ये पिछला मैच में एक विकेट लिए हैं और उससे पहले एक दो मैचों में विकेट नहीं ले पाए हैं, तो देख लीजिएगा इस मैच में भी आपको एक या दो विकेट लेकर देंगे, तो बरियंट को आप रख सकते हैं, बर्लेट को एज यूजुअल सारे टीम में आप खिला सकते हैं, बट इनको कप्तान और वाइस कप्तान मत बनाइएगा। मुजीबुर रहमान पिछला मैच में नहीं खेले थे तो इस मैच में भी खेलने की संभावना कम है, उनके जगह मॉर्नी मॉर्कल खेले थे जो कि एक विकेट लिए थे। अगर मुजीबुर रहमान खेलते तो आपके कप्तान के ऑप्शन हो सकते हैं स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में, और मॉर्नी मॉर्कल खेलेंगे तो आप इनको सिर्फ रखिएगा एज यूजुअल अपने टीम में। ग्रैंड लीग में रखेंगे तो अच्छा रहेगा, स्मॉल लीग में जिनको लीव कर सकते हैं। अब बात करते हैं इनकी playing 11 क्या रहेगी, तो बरियंट डेनली लिन रहेंगे, विदरमूथ बर्न्स रहेंगे, लुइस जॉर्ज रहेंगे या फिर मैथ्यू कुनमैन, कोई एक ही खेलेंगे। Jimmy Peirson, James Bleazy, Mark Stucky रहेंगे, जेवियर बर्लेट और मुजीबुर रहमान या मॉर्नी मॉर्कल में कोई एक ही खेलेंगे। अभी फाइनल अपडेट नहीं आई है, फाइनल न्यू न्यूज आने के बाद आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा, तो उसके लिए आप निश्चित रहिएगा। टेलीग्राम पे बस ज्वाइन हो जाइएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, जाकर आप वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पे आपको फाइनल टीम भी मिल जाती है और फर्दर अपडेट भी वहाँ पर कर दी जाती है, तो टेलीग्राम पर ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। अब बात करते हैं इनके की प्लेयर कौन होंगे, तो मैक्स बरियंट हो जाएंगे, क्रिस लिन हो जाएंगे, जैक वेदरमूथ हो जाएंगे, स्टैक्टी हो जाएंगे और जेवियर बर्लेट इस मैच के आपके की प्लेयर हो जाएंगे। अब चलते हैं आपको कप्तान और वाइस कप्तान की ऑप्शन कौन रहेगी वो बता देते हैं। तो सेफ ऑप्शन रहेंगे जेसन रॉय, क्रिस लिन और जैक विदरमूथ आपके इस मैच के कप्तान के ऑप्शन हो सकते हैं और वाइस कप्तान के ऑप्शन ऑप्शन हो सकते हैं रिचर्डसन, कॉलिन मुनरो और लिविंगस्टोन। लिविंगस्टोन को आप शायद बहुत ही रिस्की है तो इनको आप नहीं रखिएगा, अगर हो सके तो आप यहाँ पे रिचर्डसन और कॉलिन मुनरो को ही वाइस कप्तान बनाइएगा, लेकिन लिविंगस्टोन को भी आपके वाइस कप्तान के ऑप्शन है, चलेंगे तो अच्छा चलेंगे। तो देख लीजिएगा, ये थी पूरी एनालिसिस। अब चलते हैं स्टैटिक्स की बात करते हैं। हेड टू हेड तेरह मुकाबले खेले गए हैं इन दोनों के बीच में, जहां से HEA छः मुकाबले जीती है और SCO सात मुकाबले जीती है। फर्स्ट बैटिंग करते हुए HEA दो मुकाबले और SCO चार मुकाबले, चेजिंग करते हुए HEA चार मुकाबले और SCO तीन मुकाबले। हाईएस्ट बिग बैश लीग की हाईएस्ट स्कोर बता दें इस बिग बैश लीग की तो HEA की एक सौ अठहत्तर रनों का छः विकेट के नुकसान पे है और SCO की एक सौ पचासी रनों के पाँच विकेट के नुकसान पे। अब बात करते हैं लोएस्ट स्कोर, तो लोएस्ट स्कोर HEA की 125 रनों का 10 विकेट के नुकसान पे और SCO की 94 रनों की 10 विकेट के नुकसान पे। ये थी पूरी एनालिसिस दोस्तों। अब चलते हैं आपको चार टीम जो मैं बना के रखा हूँ वो दिखा देता हूँ। उससे पहले अभी तक चैनल को subscribe नहीं किए तो चैनल को जरूर subscribe कर लीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। ये आप ही के लिए चैनल है, आप ही को हेल्प करता है और आप ही के लिए मैं इतना मेहनत करता हूं, तो आपको भी थोड़ा सा फ़र्ज बनता है मेरे लिए भी कुछ करने के लिए। तो बस आप चैनल को subscribe कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो ये मेरी पहली टीम है जो कि आपको हेड टू हेड में भी काम करेगी और एसएल में भी काम करेगी। यहाँ पे अगर कोई चेंजेस करना चाहते हैं आप तो यहाँ पे हार्डी की जगह यहाँ पे एल जॉर्जी को भी रख सकते हैं और नहीं तो एज यूजुअल सेम टीम से भी आप जा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये मेरी पहली टीम थी। और अगर एक और चेंजेस करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डेनली की जगह जय बंस को भी खिला सकते हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी। तो ये पहली टीम थी। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ। तो ये मेरी दूसरी टीम है, मैंने एल जॉर्जी को यहाँ पे कप्तान बनाया। थोड़ी सी रिस्की टीम है, अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो आप यहाँ पे रॉय के साथ भी जा सकते हैं और लिन के साथ भी जा सकते हैं, नहीं तो फिर विदरमूथ के भी साथ जा सकते हैं आप कप्तान के ऑप्शन में। तो ये मेरी दूसरी टीम थी जो कि आपको एसएल जिता सकती है। अब चलते हैं ग्रैंड लीग के टीम की तरफ। तो ये मेरी पहली ग्रैंड लीग की टीम है, एज यूजुअल सेम टीम रहेगी। अगर यहाँ पे कोई चेंजेस करना चाहते हैं आप तो यहाँ पे कुनिमन की जगह विदरमूथ को खिला सकते हैं और अजय स्वयं टीम से भी आप जा सकते हैं। तो ये मेरी तीसरी टीम थी जो कि आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है। अब चौथी टीम की चलते हैं जो कि आखिरी टीम है। मैंने यहाँ पे कुनिमन को कप्तान बनाया, नहीं विदरमूथ को कप्तान बनाया है और हार्डी को मैंने वाइस कप्तान बनाया है। आप यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं। वाइस कप्तान आप यहाँ पे एंड्रोटाई को भी बना सकते हैं या फिर फवाद अहमद को भी बना सकते हैं। ये आपके ऑप्शन के ऊपर मैं छोड़ रहा हूँ। तो ये मेरी चौथी टीम थी जो कि आपको ग्रैंड लीग की टीम थी। ये मेरी चार टीम है जो कि दो एसएल, ये है एसएल की टीम और हेड टू हेड की टीम।
ये एस एल, ये जी एल, ये भी जी एल। तो देख लीजिएगा, ये चारों टीम लगा लीजिएगा। वीडियो रोक रोक के अगर परेशानी हुई होगी आपको तो वीडियो रोक रोक के लगा लीजिएगा। और फाइनल टीम आपको अगर इसमें कोई चेंजेस होती है तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो टॉस के बाद वो मिल जाती है आपको, तो उसके लिए निश्चित रहिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा, थोड़ा शेयर कर दीजिएगा और subscribe भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।